पुत्रता एकादसी पर पढ़ने वाले बहुत सारे योग जो कि आपको संतान प्राप्ती के लिए बहुत ही जादा शुब दिन है इस दिन जो योग बन रहे हैं यह संतान प्राप्ती के लिए बहुत ही सुब होती है पूर्ण इसका फल मिलता है यदि आप कुछ बिसेश तरीके की पूजा पाट करते हैं अपने घर में पुत्र या संतान की प्राप्ति के लिए तो पुत्रता एकादसी पर आपको इसका पूर्ण लाब जरूर मिलता है पुत्रता एकादसी जो होती है साल में दो बार पढ़ती है एक पोश माई में और एक सावन माई में तो यह जो पुत्रता एकादसी है सावन माई में पढ़ने वाली है जो कि 16 अगस्त को पढ़ेगी इस दिन आपको बहुत सारे योग भी बन रहे हैं जो कि पुत्र प्राप्ति के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा लापकारी होगे तो इस दिन जोतिस अस्त्रों के अनुसर बताए गया संतान प्राप्ति के कुछ ऐसे खास अचुक उपाय हैं जो कि आप कर लेते हैं आप विश्वास रदा भक्ती के साथ यदि हरी विश्णु भगवान की पूजा अर्चना और कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो कि आपको अपने घर में अगर पुत्र प्राप्ती के लिए करना है तो अवश्य करिए और आपको इसका फून लाब भी होगा आपके घर में यदि संतान नहीं हो पा रहे हैं बहुत से ऐसे साधी सुदा जोड़ा है जिनके विभाय को 5-6 साल या फिर 10 साल से जादा हो गए हैं संतान की योग उनकी कुंडली में नहीं बन पा रहे हैं तो उनको क्या कर लेना है सावन का माय का माय है जो कोई बहुती प संतान प्राप्ति के लिए यह उपाय कर लेना है और यदि आपके घर में संतान के अलावा आपके घर में पुत्र का जनम नहीं हो पाता है आपको वश्वरदी के लिए एक पुत्र चाहिए आपके घर में बेटियां ही बेटियों उत्पन होती है बेटियां का जनम होता है आप चाहते हैं कि एक भाई जरूरों बेटियों के लिए तब भी आपको यह एक छोटा सा उपाय कर लेना है। कोई भी आप उपाय करिएगा, पूजा पाट करिएगा, पूरी स्रदा और विश्वास के साथ करिएगा, तब ही उसका आपको फूर भी प्राप्त होता है। कोई बढ़ाते हैं और जानेंगे पुत्रता एकादसी के दिन जो योग बन रहे हैं, जो योग लग रहे हैं, वह कितने समय के लिए बन रहे हैं, उसी समय आपको अपने बच्चे की प्राप्ती के लिए उपाय करना है, संतान प्राप्ती के लिए उपाय करना है, पती पतन कभी कभी क्या होता है कुणले में कोई ऐसे घ्रह कमजोर हो जाते हैं या फिर आपकी कोक बांध रखी होती या फिर आपको कोई घ्रह नच्छा आपके घर में कोई भी प्रकार का दोस होता है नकारात्मा गुर्जा होती है जिससे की संतान की उत्पत्ती नहीं हो पाती आपक कि डॉक्टर इलाज से भी आपको कोई फल प्राप्त नहीं होता है सब कुछ नॉर्मन होता है फिर भी आपको संतान की उत्पति नहीं होती है तो आपको क्या करना जो पुत्रता एकदसी के जो तिथी पड़ती है यह योग बनाती है संतान प्राप्ती के तो आपको जरूर कर पूचा के लिए पूचा के लिए भूती सुबरंग होता है पूचा में हम जब भी कोई कलर पहनते तो पीला और लाली पहनते दूख आपको पीला कलर या फिर लाल कलर पहनना आपको सबसे पहले सूर नारायन भगवान को एक लोटा जल समर्पित जरूर करना है जिससे कि आपके जो ग्रह होते हैं वैसा ही दिसा में होते हैं तो आपको सबसे पहले सूर नारायन भगवान को एक लोटा जल अरपित करना है गंगा जल अरपित करना है उसी के बाद आपक पूर्फल प्राप्त होगा अब आपको क्या कर लेना है अपने मंदिर में चौकी बिछा लेनी हैं हरी विश्णु भगवान की आपको पूजा करनी हो सके तो आप इस दिन ब्रत का भी संकलब ले सकते हैं आप इसे का दसी पर ब्रत भी रखेंगे तो आपको और भी ज्यादा पूर्फल प्राप्त होगी अब रत नहीं रख सकते किसी भी कारण से तो आप पूरी विश्वाद से अप उपाए भी कर लीजे कर लेजे तब भी आपको पूर्फल प्राप्त होगा अब आपको क्या कर लेना है एक पीला कपड़ा बिछा लेना है अपने आसन में अपने घर में जिस तरीक से आप चोकी बिछा कर पूजा करते हैं ऐसे चोकी आपको बिछा लेनी है अपने मंदर में उसके बाद आपको हरी विश्णु भगवान और माता लचमी की तस्वीर और लड़ू गोपाल की तस्वीर रख लेनी है मूर्थी रख लेनी है और आपको दो पंचामित्र से आप अफशेक करेंगे उसी पंचामित्र को आपको स्वयम भी पीना है अपने पती को पिलाना है उसी के बाद आपने दो जुड़वा जो केले रखे हैं उन केले को समर्पित करना है फूल फल रोरी चंदन से आप जिस तरीके से धूप से दिया आपको पार्ट करना है आपको जो कि संतान प्राप्ति के लिए बहुत ही अच्छा है आपको वो पाल पार्ट कर जाप कर लेना है कम से कम तो आप पांच बार करी सकते हैं पांच बार करिए ग्यारा बार करिए उसी के बाद आपको दूसरे दिन क्या करना है पूरव दिसा की और ब नो और दस के बीच में जो भद्रा लग रही है उस समय आपको क्या करने ना है यह पूजा कल लेनी है अब आपको यह जो केले हैं दूसरे दिन उठाना है पूजा इस्थल से आपको दो केले उठाने के बाद आपको एक केला स्वयम खालेना है अपने बच्चे की कामना को हमने बच्चे के बूजा करने हैं और यह सब्सें का महिना है तो शिब्जी के सामने भी बैटकर आपको दोनों हाथों से जोड़ कर अपने पुत्र प्राप्ति के लिए कामना करनी है तो यह आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा चैनल पिनाया है तो सब्सक्राइब करके कमेंट में हरार महादेव श्री हरी विश्नु का गवान का नाप जरूर लिखिएगा ओम नमस्षिवाय स्री शिवाय नमस्तु भ्यम